Apple mosaic virus, इसको कैसे हमें control या मैनेज करना है, इस वीडियो में उसी के बारे में बात होगी। और पार्ट थर्ड में ये कितना सीवियर हो सकता है, अगर हम उसको सही से मैनेज नहीं कर पाए, सही से control नहीं कर पाए, तो इससे कितना नुकसान हमें आगे देखने को मिल सकता है, वो इंशाल्लाह पार्ट थर्ड में। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका दोस्त Syed Samiullah और आप देख रहे हो अपनी YouTube channel HorticultureInKashmir. Apple mosaic virus, पहले थोड़ी सी जानकारी इस बीमारी के बारे में। क्या ये बीमारी सिर्फ एप्पल में पाई जाती है? बिल्कुल नहीं। जितने भी टेम्परेट फ्रूट्स एंड नट्स है जो मोस्टली हम कमर्शियली ग्रो करते हैं, उन सबों में ये पाया जाता है, जैसे pear, apricot, peach, cherry, plum, almond, strawberry, blackberry, hazelnut और भी बहुत सारे, और कुछ हर्बेशियस प्लांट्स में भी पाया जाता है। इन शॉर्ट अभी तक 65 स्पीशीज़ में इसके सिम्टम्स देखे गए हैं, यानी 65 स्पीशीज़ में ये वायरस पाया जाता है। फिर इसको apple mosaic virus के नाम से ही क्यों जाना जाता है? क्योंकि ये बीमारी पहली बारी या इस बीमारी के जो सिम्टम्स थे वो पहली बारी एप्पल में देखे गए थे, इसलिए ज़्यादा फेमस इसका नाम apple mosaic virus के नाम से हो गया और इसको बहुत और नामों से भी जाना जाता है। चलिए दोस्तों, अब आते हैं असली टॉपिक पे कि इसको हम मैनेज कैसे करें। देखिए दोस्तों, मैनेज करने से पहले ये बहुत ज़रूरी समझना है कि ये स्प्रेड कैसे होता है, क्योंकि अगर आपने इसका स्प्रेड रोका तो ये मैनेज खुद ही हो जाएगा। तो देखते हैं ये स्प्रेड कैसे होता है। जो पहला मेन काज है इसके स्प्रेड होने का, वो है इन्फेक्टेड बडवुड या इन्फेक्टेड ग्राफ्ट। इसका क्या मतलब हो गया? आप जानते हो जब ग्राफ्टिंग का सीज़न आता है तो हम कलम लाते हैं और ग्राफ्टिंग करते हैं, चाहे किसी ब्रांच पे जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग हमारे ऑर्चर्ड्स है या नर्सरी में। तो क्या होता है, जो आप बडवुड यूज़ करते हो, जो आप कलम यूज़ करते हो, अगर उसमें ये वायरस प्रेजेंट होगा तो दो या तीन सालों में आप देखेंगे कि जो आपने ग्राफ्टिंग की थी, जो आपने कलम लगाया था, उसमें apple mosaic virus के सिम्टम्स आ जाएंगे। अब अगर आपने नर्सरी में इसको लगाया होगा तो पूरे प्लांट पे ही आपको इसके सिम्टम्स दिख जाएंगे। ये एक मेन काज है कि जो हम इन्फेक्टेड बडवुड या ग्राफ्टवुड यूज़ करते हैं।
अब दूसरा pruning टूल्स। अब pruning टूल्स से कैसे स्प्रेड होता है? देखिए दोस्तों, ये वायरस प्रेजेंट होता है प्लांट के सैप में, यानी जो रस होता है प्लांट का, उस रस में ये वायरस पाया जाता है। जब आप किसी ब्रांच को शाख तराशी करने के लिए जाते हो जिसमें वायरस होता है, तो वो रस आपके इन pruning टूल्स के साथ लग जाता है वहाँ, तो ये pruning टूल्स इन्फेक्ट हो जाते हैं। अब यही pruning टूल जब आप किसी हेल्दी प्लांट पे ले जाते हो शाख तराशी करने के लिए, तो ये रस वहाँ लग जाता है। तो इस तरह ये वायरस एक इन्फेक्टेड प्लांट से हेल्दी प्लांट में पहुंच जाता है, फिर ये वहाँ अपने सिम्टम्स दिखाता है। इस तरीके से pruning टूल्स इसको हेल्प करते हैं एक इन्फेक्टेड ट्री से एक हेल्दी ट्री तक पहुंचने में।
और भी एक रीज़न है जो रूट ग्राफ्टिंग है, लेकिन कश्मीर में मुझे नहीं लगता रूट ग्राफ्टिंग ज़्यादा कोई यहाँ करता है। ये मेजर दो काजेज़ है, यानी इन्फेक्टेड ग्राफ्ट वुड या बड वुड और दूसरा pruning टूल्स। ये मेजर दो काजेज़ है इसके स्प्रेड होने के। अब फिर इसको रोके कैसे, इसको कैसे मैनेज करें? देखिए दोस्तों, अब अगर आपको ग्राफ्टिंग करनी है, आपको कलम लगाना है, तो ख्याल इस चीज़ का रखना है कि जो आप कलम ला रहे हो, ग्राफ्ट वुड ला रहे हो, वो वायरस फ्री होना चाहिए। अब दो चीज़ें हैं, अगर आप अपने बाग से ही ग्राफ्ट वुड ले रहे हो, यानी अपने बाग से ही आपने कलम उठाया और दूसरी जगह पे लगाने गए, तो ख्याल इस चीज़ का रखना है कि उस प्लांट में वायरस के सिम्टम्स ना हो, जो Apple mosaic virus के सिम्टम्स होते हैं, पहला। और दूसरा, अगर आप कहीं और से लाते हो तो वहाँ सर्टिफाई करें कि ये जो बडवुड है ये वायरस फ्री है। पहला तरीका इससे ये रोका जा सकता है। अब दूसरा रहा pruning टूल से। अब इसको इस वक्त आपको क्या करना है, आपको अपने बाग में जाना है, जिन पेड़ों पे आपको apple mosaic virus के सिम्टम्स दिख रहे हैं उनको आपको टैग करना है। टैग करने का मतलब हो गया आपको उनको निशान रखना है। निशान ऐसा रखना है कि वो सालों साल चले, ऐसा नहीं कि छः महीने के बाद आपको फिर से उसको निशान रखने की ज़रूरत पड़ेगी। निशान कुछ भी हो जो आपको मन करे। यहाँ एडिशनल मैं इतना कहूँगा, सिर्फ कभी-कभी क्या होता है कि किसी पर्टिकुलर ब्रांच पे ज़्यादा देखने को मिलता है और बाकी जो प्लांट होता है वो बिल्कुल हेल्दी होता है, तो बेहतर है वहाँ आप दो टैग्स यूज़ करें। एक टैग पूरे प्लांट पे जिससे आपको ये पता चले कि इसमें apple mosaic virus के सिम्टम्स थे, और दूसरा उस ब्रांच पे जिस पे आपने एक्चुअल में बहुत सारा सिम्टम्स देखे थे इस बीमारी के। ये इस वक्त आपको करना है क्योंकि इसी वक्त इसके सिम्टम्स विजिबल होंगे। जितनी जितनी गर्मी बढ़ जाएगी, अगर इसकी सीवियरिटी ज़्यादा नहीं होगी तो जून में ये सिम्टम्स खुद ही ख़त्म हो जाते हैं। फिर से ये ग्रीन ये लीव्स हो जाएंगे। जो इस वक्त जो इस वक्त आपको येलो पैचेस जिन लीव्स में आपको दिख रहा है, अगर नेक्रोसिस हुई होगी वो तो रिकवर नहीं होगा, लेकिन अगर वो सिर्फ येलो पैचेस बने होंगे तो वो खुद ही रिकवर हो जाएगा जैसे जैसे गर्मी बढ़ेगी। तो बेहतर है इस वक्त आप उन प्लांट्स की टैगिंग करके रखें जिन पे आपको apple mosaic virus के सिम्टम्स दिखेंगे। अब इससे क्या होगा, देखिए दोस्तों, विंटर में जब आप pruning करने के लिए जाओगे, अगर आप ये टैगिंग नहीं करके रखोगे तो आपको कुछ याद नहीं रहेगा किस ब्रांच पे था या किस प्लांट पे apple mosaic virus के सिम्टम्स थे। उससे क्या होगा, जब आप इसकी शाख तराशी करेंगे वहाँ से वायरस आएगा और जब हेल्दी प्लांट पे जाएंगे तो फिर से स्प्रेड होगा। लेकिन जब आप निशान रखेंगे तो जैसे ही आप इस प्लांट पे पहुँचेंगे, क्योंकि उस वक्त लीव्स तो प्रेजेंट होंगे नहीं, इसलिए आप सिम्टम्स तो नहीं देख पाएंगे, इसलिए टैग करना बहुत ज़रूरी है ताकि जब आप इस प्लांट के पास पहुंच जाएंगे आपको याद आ जाएगा कि इसमें मैंने टैग करके रखा है, इसका मतलब है इसमें वायरस है। तो अब क्या करना है, देखिए फ़र्ज़ करें आपके बाग में हंड्रेड प्लांट्स है और हंड्रेड में दो या तीन प्लांट्स है जिनमें apple mosaic virus के सिम्टम्स आपने देखे। तो करना क्या है, जब आप इस साल pruning करने के लिए जाएंगे तो पहले जो आपके pruning टूल्स है जितने भी आप यूज़ करते हो, चाहे आरी हुआ, कंची हुआ, इसके बाद भी अगर आप और कुछ यूज़ करते हो तो इसको स्टेरलाइज़ करें।
उसके बाद क्या करना है, जो आपके हेल्दी 97 प्लांट्स बचे पहले आप उनकी pruning करें, जो बिल्कुल हेल्दी है, जिन पे आपने कोई सिम्टम नहीं देखा है, पहले उनकी pruning ख़त्म करें। उसके बाद ये जो तीन प्लांट्स हैं जिन पे आपने apple mosaic virus के सिम्टम्स देखे हैं, फिर इनके पास जाए। अब यहाँ क्या करना है, अगर आपने पर्टिकुलर ब्रांच पे सिर्फ देखा है, पूरे पेड़ पे नहीं देखा है, तो क्या करना है, जो हेल्दी ब्रांचेस इसके होंगे जिस पे आपने पिछले सीज़न में apple mosaic virus के सिम्टम्स नहीं देखे हैं, पहले उनकी शाख तराशी करें और फिर उस ब्रांच की शाख तराशी करें जिसमें आपने apple mosaic virus के सिम्टम्स देखे थे। जब ये प्लांट ख़त्म होगा उसके बाद इन pruning टूल्स को एक बार फिर से स्टेरलाइज करें। उसके बाद दूसरे प्लांट के पास जाइए और सेम प्रोसीजर उस पर भी करना है। पहले हल पहले हेल्दी ब्रांचेस की pruning करनी है, उसके बाद इन्फेक्टेड की, फिर से स्टेरलाइज करें और फिर आखिरी प्लांट की। और जब सारा ख़त्म होगा, जब आपने पूरे ऑर्चिड की pruning की, तो फिर से जो ये pruning टूल्स थे उनको एक बारी फिर से स्टेरलाइज करें, ताकि जब आप नेक्स्ट ईयर आए इनमें कोई इन्फेक्शन ना हो, कुछ ना हो। तो इस तरीके से हमें इस डिज़ीज़ को मैनेज करना है। अब कितनी सीवियर ये होगी ये इंशाल्लाह मैं पार्ट थर्ड में बोलूँगा, लेकिन इस वक्त आपको टैगिंग करना बहुत ज़रूरी है। और दूसरा, अगर आपको अपने बाग से ही अब ग्राफ्ट वुड लेना है, आपके पास नई वैरायटीज़ है, उनमें वायरस नहीं है, तो आप उनको यूज़ कर सकते हो। लेकिन अगर उनमें आपको ये वायरस के सिम्टम्स दिख रहे हैं तो उस बडवुड को बिल्कुल यूज़ ना करें, नहीं तो ये और ज़्यादा स्प्रेड हो जाएगा। अब आखिर में बात इसकी आती है कि हमें स्टेरलाइज़ कैसे करना है इन टूल्स को। तो उसके लिए आप जो घर में हम स्टेरलाइज़र्स यूज़ करते हैं, जैसे लाइजॉल हो गया, उसको आप यूज़ कर सकते हो। जो हैंड सैनिटाइज़र्स अभी हम यूज़ कर रहे हैं, जो अल्कोहल बेस्ड है, आप उनको यूज़ कर सकते हो। फंजीसाइड स्प्रे किया तो उसकी वजह से फिर हमारे सिम्टम्स ख़त्म हो गए। तो असल में होता क्या है कि मैंने आपको पहले ही बोला कि अगर इसकी सीवियरिटी ज़्यादा नहीं है तो जैसे जैसे गर्मी बढ़ जाएगी ये वायरस खुद ही ख़त्म हो जाएगा और जो आपके लीव्स की ग्रीनरी है वो वापस आएगी, क्लोरोफिल सिंथेसिस फिर से स्टार्ट हो जाएगी। अब होगा क्या, देखिए आज 25 डेट है, आप समझिए 2-4 दिन के बाद आप स्प्रे करने जाते हो, आपने कोई भी फंजीसाइड स्प्रे किया और 5-10 दिनों या 15 दिनों के बाद जब आप वापस अपने बाग में जाओगे, जब गर्मी बड़ी हुई होगी तो ये वायरस का जो प्रभाव है वो कम हुआ होगा। तो उसकी वजह से आपको क्या लगेगा कि जो येलो पैचेस थे वो ख़त्म हो रहे हैं। तो कन्फ्यूजन लोगों को ये हो रहा है कि ये किसी फंज पर्टिकुलर फंजीसाइड की स्प्रे करने की वजह से हुआ है, तो ऐसा कुछ नहीं है। मार्केट में कोई भी पेस्टिसाइड इसके लिए अवेलेबल नहीं है कि आप जाएंगे और स्प्रे करेंगे और apple mosaic virus जो है ख़त्म हो जाएगा। कोई भी स्प्रे मार्केट में प्रेजेंट नहीं है इसके लिए। इसको अगर आपको मैनेज करना है तो वो यही है, इस वक्त आप टैगिंग करें और जब आपको pruning करनी है, pruning टूल्स को आप पहले स्टेरलाइज करें, फिर जो आपने टैग्स प्लांट्स किए होंगे उनको आखिर में करें और जो बडवुड आप यूज़ करते हो ग्राफ्टिंग के लिए, जो कलम आप यूज़ करते हो, आप उन प्लांट्स से ले जो हेल्दी होंगे, जिनमें इन्फेक्शन नहीं होगा। अगर आप ऐसा करते हैं तो ये डिज़ीज़ आसानी से रुक जाएगी। तो इंशाअल्लाह मिलते हैं तीसरे पार्ट में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।